नमस्कार, allindeliciouskitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे moongfali ki barfi यानी Peanut barfi। बहुत ही सॉफ्ट और यम्मी बनती है, बनाना भी बहुत आसान है, मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बर्फ़ी बनाना। इसके लिए यहाँ मैंने लिए हैं ढाई सौ ग्राम करीब कच्ची मूंगफली और पचास ग्राम करीब लिए हैं यहाँ पर काजू। काजू से moongfali ki barfi के अंदर टेस्ट अच्छा आता है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, खाली मूंगफली ले लें। अभी सबसे पहले हम मूंगफली को हल्का सा रोस्ट करेंगे, भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें मूंगफली को कम से कम चार पाँच मिनट के लिए भूनना है। अपने आप ही मूंगफली कलर, अ, चेंज करने लग जाएगी। ये देखिए मूंगफली का कलर चेंज हो चुका है और भुन चुकी है। थोड़ा सा इसको हम हाथ में लेके देखेंगे ना तो इसका छिलका जो है अपने आप ही, अ, हट जाता है। तो समझिए मूंगफली हमारी भुन के तैयार है। अब हम इसके छिलके हटा देंगे। यहाँ हमने एक जार ले लिया है और हमने मूंगफली के छिलके हटा दिए थे। अब हम इसको जार में डालेंगे और जो हमने काजू लिए थे उनको भी डाल देते हैं और इनको हमें दरदरा पीस लेना है और थोड़ा रुक रुक के हमें इनको पीसना है, नहीं तो ऑयल छोड़ने लग जाती है मूंगफली। दो तीन बार में इसको पीसें दरदरा। ये इस तरह का हमने पाउडर तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं पीसना है, थोड़ा सा फाइन रहने दें। अब हम इसको छान लेंगे। एक बोल ले लिया है, यहाँ पर हम इसको छान लेते हैं। मोटी, अ, जाली वाला आप कोई भी छलनी या स्ट्रेनर लें तो उससे अच्छी तरह से छन जाएगा। अगर हम पाउडर को एक बार छान लेंगे तो हमारी बर्फ़ी स्मूथ बनेगी, सॉफ्ट बनेगी, तो इसलिए छान लें। ये पाउडर हमारा छन चुका है। पाउडर देखिए अच्छा निकल चुका है। जो एक्स्ट्रा जो ऊपर ये बचा है ना, इसको एक बार और मिक्सिंग जार में डाल के और पीस लें और मिक्स कर लें। अभी यहाँ हम बनाएंगे चाशनी। चाशनी के लिए हम चीनी यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम ले रहे हैं मिश्री। चीनी अवॉइड करना चाह रहे हैं तो वो मिश्री ले सकते हैं, अदरवाइज़ चीनी भी यूज़ कर लें। इसमें एक कप डाल दिया हमने पानी, यानी कि एक कटोरी मिश्री थी तो एक कटोरी हमने यहाँ पर पानी ऐड कर दिया है। मिश्री के दाने थोड़े मोटे होते हैं तो आधा कटोरी से काम नहीं चलेगा, बराबर मात्रा में पानी लेंगे तो हमारी चाशनी अच्छी पक के तैयार होगी। और चाशनी को हमें हल्का सा एक तार की चाशनी रेडी करनी है। अभी हम चेक कर लेते हैं, काफ़ी, अ, थिक हो चुकी है चाशनी। इस तरह से थोड़ा सा हाथ पे, उंगली में और अंगूठे के बीच में लेके देखते हैं। ये देखिए इस तरह का तार बन रहा है, बस इस इतना ही तार हमें चाहिए। तो चाशनी हमारी बन के तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ मूंगफली का पाउडर। इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है और बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें इसको करना, नहीं तो ये जल जाएगा पूरा। तो अच्छी तरह से इसको हमने मिक्स कर लिया है।
अपने आप ही ये हल्का सा कलर चेंज कर लेगा। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना, बस दो मिनट के लिए हमें कुक करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। इसमें हम यहाँ डालेंगे इलायची पाउडर, आधा चम्मच हमने इलायची पाउडर ले लिया है और एक चम्मच करीब हम यहाँ ले लेते हैं घी। इससे हमारी जो शाइनिंग है ना बर्फ़ी में अच्छी आती है घी से। बाकी तो मूंगफली के अंदर बहुत सारा ऑयल रहता ही है, बट घी डालने से शाइनिंग अच्छी आएगी। और ये देखिए जो हमारा बैटर है मूंगफली का वो रेडी हो चुका है, ये पैन को छोड़ चुका है, मतलब कि साइड से एक जगह पे इकट्ठा हो गया, तो समझिए बैटर जमने के लिए तैयार है। अब यहाँ हम एक ट्रे ले लेंगे, इसमें हमने एक ले लेना है बटर पेपर और इसको हमको थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेना है, ताकि जब हम इसमें से बर्फ़ी निकाल लें तो आसानी से निकल सके। इसमें हम जो बैटर है उसको डाल देते हैं और एक चम्मच पर घी लगा के इसको अच्छी तरह से सेट कर देते हैं। इसको गरम गरम में ही इस प्रोसेस को करना है। दो मिनट के लिए ठंडा होने दें, उसके बाद इस तरह से इसको सेट कर दें। आपको बर्फ़ी की जिस तरह से थिकनेस रखनी है उस हिसाब से आप रख लें। आप चाहें तो जैसे काजू की कतली की थिकनेस होती है ना, ऐसे ही बना लें। और इसको कम से कम एक डेढ़ घंटे के लिए हमने रख दिया था ठंडा होने के लिए। अभी ये डेढ़ घंटे बाद हमने चेक किया है तो एकदम से जम चुका है। बटर पेपर को इस तरह से निकाल लेते हैं। बहुत ही आसान है बर्फ़ी बनाना, मिनटों में तैयार हो जाती है। अभी हमें इसको थोड़ा सा बाज़ार जैसा लुक देना है तो इस पर हम लगा रहे हैं Silver vark, यानी चांदी का वर्क लगा लेते हैं। इससे थोड़ा सा बाज़ार जैसा लुक आएगा बर्फ़ी के अंदर, अच्छी भी लगती है देखने में। हो तो लगाएं, अदरवाइज़ ड्राई फ्रूट से इसको सजा लें। इसको हमें पीसेस में अभी काट लेना है, जैसे मन चाहे आप पीस करना चाहें वैसे इसको काट लें। ये देखिए चाकू से पता चल रहा है ना कितनी सॉफ्ट और स्मूथ बर्फ़ी बन के तैयार हुई है, आसानी से निकल भी रही है। और इसकी ख़ास बात है कि बहुत ही आसानी से बन जाती है, मिनटों में तैयार हो जाती है और बिना किसी झंझट के, बिना किसी ज़्यादा मेहनत के ये बर्फ़ी बन के तैयार हो जाती है। जब भी मीठा खाने का मन करें इसको बनाएं। ये देखिए कितनी बढ़िया, एकदम से बढ़िया बर्फ़ी बन के रेडी हुई है। काजू की बर्फ़ी से कम टेस्टी नहीं लगने वाली ये। तो आप इसको एक बार बनाएं। त्यौहार आने वाले हैं, रक्षाबंधन आने वाला है, तो लीजिए बर्फ़ी हमारी तैयार है। ये देखिए तोड़ के भी दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट बर्फ़ी बन के तैयार हुई है, बहुत ही यम्मी। तो आप इसे ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये बर्फ़ी कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.